हे दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बेसिकली आप सब देख ही रहे होंगे Admit Card, सेफ जोन, क्या पढ़ना है, क्या छोड़ देना है, सिक्सटी परसेंट टू एट्टी परसेंट अपनी तैयारी को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं इन दस दिनों में, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करने वाला हूं। क्योंकि बहुत सारे लोग के टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर और व्हाट्सएप पर भी, इसके अलावा जो मैं यूट्यूब वीडियो डालता हूँ वहाँ पर कमेंट भी आ रहे थे, इससे रिलेटेड बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी। तो सारी भी जो क्वेरीज हैं उन सबको मैं एक एक करके रिप्लाई नहीं कर सकता था, तो मैंने एक वीडियो तैयार कर दिया है जिससे उन सबको जवाब मिल जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। इसके अलावा मैं आपको कुछ जानकारी देना चाहूँगा कि मैं UNACADEMY पर भी एक एजुकेटर हूँ, तो वहाँ पर भी आप हमको फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर मैं आपको इसी तरह के वीडियोस जो आपके उत्तर प्रदेश करंट अफेयर हो गए, उत्तर प्रदेश जी के जी एस हो गए या UPSSSC के मॉक टेस्ट हो गए, वहाँ पर मैं प्रोवाइड कराता हूँ, तो वहाँ पर आप हमको फॉलो कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारे प्रोफाइल का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो चलिए आते हैं आज के वीडियो पर। सो स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा समय ना गवाते हुए आपके। तो यहाँ पर बेसिकली मैं सबसे पहले बात करूँगा जो कुछ लोग कमेंट कर रहे हैं कि अब मेरे पास ज़्यादा समय नहीं बचा हुआ, जैसे कि आप सबको पता है कि पंद्रह दिन बचा हुआ है, तो क्या पढ़ना है, क्या छोड़ देना है और कैसे मतलब एक डिसाइड करेंगे कि आपका कितना तैयार हो चुका है। सो बिल्कुल सिंपल सा फंडा है। आपको क्या करना है कि एक बंदे ने मेरे पास अभी कमेंट किया था या शायद मैसेज किया था कि सर मैं प्रैक्टिस सेट सॉल्व करता हूँ और मेरे हंड्रेड क्वेश्चन सही हो जा रहे हैं या नाइन्टी क्वेश्चन सही हो रहे हैं, या कुछ ऐसे कहते हैं सर मेरे वन हंड्रेड टेन सही हो जा रहे हैं, तो अभी मैं क्या तैयारी करूं, अब उन एक सौ दस को मैं कैसे बढ़ा सकता हूं। मतलब कि अगर आपके सिक्सटी परसेंट मार्क अभी आ रहे हैं, फिफ्टी परसेंट मार्क अभी आ रहे हैं, तो उसको नाइन्टी परसेंट तक कैसे इंप्रूव कर सकते हैं इन दस दिनों में। तो उसका एक बेसिक सा फंडा मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको क्या करना है, आप उठाओ एक प्रैक्टिस सेट, कोई भी प्रैक्टिस सेट उठाओ जो भी बढ़िया प्रैक्टिस सेट आपके पास है, चाहे वो आपका यूथ का हो गया, यूथ में तो अभी देखा जाए तो यूथ आप सब लोग लगा चुके हैं। इसके अलावा अभी जो लेटेस्ट में आई है टो सीरीज आई है, टो सीरीज उठाओ या कोई भी प्रैक्टिस सेट उठाओ जो आपने अभी एक बार भी नहीं लगाई है, उस प्रैक्टिस सेट को देखो। आप सौ क्वेश्चन कर ले रहे हो, अगर आप सौ कर रहे हो एक एवरेज मान के चलते वहाँ पर आप सौ क्वेश्चन कर लेते हो, मतलब कि आपने पचास क्वेश्चन गलत किया। अब उन पचास क्वेश्चन को यहाँ नोट डाउन कर लो, उन पचास क्वेश्चन में आपके कौन कौन से टॉपिक सबसे ज़्यादा गलत हो रहे हैं, चाहे हिंदी हो, चाहे आपका रीजनिंग हो, चाहे आपका जी के जी एस हो, कौन कौन से टॉपिक आपके बिल्कुल कमज़ोर पड़ रहे हैं। आप दो तीन प्रैक्टिस सेट लगाओगे आपको बिल्कुल आइडिया हो जाएगा कि पचास पचास क्वेश्चन कौन कौन से आपके टॉपिक बिल्कुल ही क्लियर नहीं है, कौन कौन से टॉपिक आपके बिल्कुल कवरेज एरिया से बाहर, बोलते हैं ना कि कवरेज एरिया से बाहर है, कौन कौन से टॉपिक आपके कवरेज एरिया से बाहर हैं। तो उन टॉपिक्स को उठाओ अच्छे से, जो, जो जहाँ जहाँ आप गलतियाँ कर रहे हो उनको रिवाइज़ करो, रिपीट करो, या जो चीज़ आप गलत कर रहे हो उसको अच्छे से दोहरा डालो कि हाँ मैं यहाँ गलत कर रहा हूँ। और डेफिनेटली आप पाँच दिन ऐसा करो, छठवें दिन आप देखोगे आपकी पढ़ाई में इंप्रूवमेंट देखने को आपको मिल जाएगा। तो आप ये चीज़ ज़रूर ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा तरीका है। इसके अलावा <clears throat> अगर आपको मैं बताऊँ कि अब आपको क्या पढ़ना है और क्या छोड़ देना है, तो बेसिकली मैं आपको ये नहीं सजेस्ट करूँगा कि आपको छोड़ दो। आपको अगर आपको कुछ नया मिलता है देखने को तो आप उसको ज़रूर एक बार पढ़ लो, देख लो क्या चीज़ है। बट मैं आपको ये सजेस्ट नहीं करूँगा कि अब आप कोई फिर से एक लूसेंट उठाओ या कोई ऐसी बुक उठाओ जहाँ पर पूरा डिटेल में दिया गया उसको बैठ के पढ़ो, तो बिल्कुल आप छोड़ दो, उसको आपको कुछ नहीं करना, कोई नई चीज़ बिल्कुल नहीं पढ़नी है। इसके अलावा मैंने आपको जैसे वादा किया था करंट अफेयर जो है उत्तर प्रदेश की स्पेशली मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, तो मैंने अपने चैनल पर सारे के सारे जो करंट अफेयर है लगभग सात आठ पार्ट मैंने प्रोवाइड करवा दिए हैं, तो आप उनको भी जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आप आपको बाहर के जो करंट अफेयर है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय करंट अफेयर पढ़ने हैं, तो सबसे शॉर्ट में आपको स्पीडी बुक में मिल जाएगा, तो आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो ये तो रही बात करंट अफेयर की। इसके अलावा प्रैक्टिस सेट से और जो क्वेश्चन है वो आपको आपको वहाँ से आइडिया मिल जाएगा कि और किस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। तो आप ज़्यादा आपको किताबों में नहीं बचना है, तो आपको क्या पढ़ना है मैंने आपको एक डिसाइड कर दिया कि आपको क्या पढ़ना है, क्या क्या चीज़ें पढ़नी है, क्या रणनीति लगानी है कि आपका जो परसेंटेज है अगर आप सिक्सटी परसेंट अभी कर पा रहे हो तो आपका डेफिनेटली अगर दस दिन आप वो ट्राई करते हो आपका सिक्सटी से एट्टी टू नाइन्टी पहुंच जाएगा और आप अपना पेपर में कुछ अच्छा ही करके आओगे। तो एक बार ये तरीका ज़रूर ट्राई करना जो भी मैंने आपको बताया। इसके बाद बात करेंगे दोस्तों सेफ जोन के बारे में। सेफ जोन के बारे में देखो काफ़ी सारे लोग कह रहे हैं सर यूपीपी में तो, तो इतना हाईएस्ट cutoff चला गया या फॉरेस्ट गार्ड का जो पेपर है बहुत ज़्यादा टफ आ गया, तो क्या होने वाला है। तो बेसिकली देखो ना तो आप यूपीपी का एग्जाम देने जा रहे हो ना तो आप फॉरेस्ट गार्ड का एग्जामिनेशन दे रहे हो, क्यों कंपेयर करते हो यार? प्लीज़ किसी भी एग्जामिनेशन को किसी दूसरे एग्जामिनेशन से कंपेयर मत किया करो यार। कोई भी अभी देखो देखा जाए तो अगर आपका yuva vikas कल्याण अधिकारी की बात करें तो पेपर वो तो बहुत सरल आया था पेपर उसका हिंदी, अब फॉरेस्ट गार्ड का कठिन आ गया तो आप क्या कहोगे, तो वो सरल आया था ये कठिन आया था, तो जरूरी नहीं है कि अगर आने वाला पेपर बहुत ज़्यादा कठिन हो। हो सकता है अगर आपका पेपर वो कठिन भी हो सकता है वीडियो का और आपका पेपर वो सरल भी हो सकता है, तो आप उस पर डिपेंड मत रहो। अगर हम सेफ जोन की बात करें चाहे पेपर कठिन आए चाहे सरल आए वो तो डिपेंड कर, करता ही करता है। बट यहाँ पर अगर हम बात करें कि सेफ जोन, तो आप सबको पता है कि माइनस मार्किंग बहुत ज़्यादा हाई है, समय भी आपको ठीक ठाक मिल रहा है, मतलब बहुत ज़्यादा समय ना तो ज़्यादा मिल रहा है ना तो बहुत ज़्यादा कम मिला है, एक एवरेज समय मिला है। अगर आप उतने समय में आराम से दो घंटे में आराम से डेढ़ सौ क्वेश्चन अगर आपकी तैयारी अच्छी से तो कर सकते हो। सो बेसिकली अगर आप सेफ जोन, सेफ जोन का मतलब क्या होता है कि आप उसके अंदर सेफ रहो, सेफ फील करो, उससे कम अगर पाते हैं तो हो सकता है आपको दिक्कत हो सकती है। इसलिए सेफ जोन की अगर हम बात करें तो एक 220 नंबर का जो ये 300 में 220 नंबर है, एक सेफ जोन आप लेकर के चल सकते हो। क्योंकि यूपी पुलिस का जो एग्जामिनेशन हुआ था बहुत सरल पेपर आया था, उसमें माइनस मार्किंग भी उतनी नहीं थी। उसके बाद 225 नंबर वहाँ 300 में 225 नंबर cutoff गया है। तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो यूपी ट्रिपल एस सी का 220 नंबर तो बनता ही बनता है, क्योंकि काफ़ी सारे लोग यहाँ पर हैं, तैयारी भी तगड़ी वाली चल रही है लोगों की, तो 220 नंबर आप लेकर के यहाँ चल सकते हो। और 220 से कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, वो डिपेंड करता है आपके पेपर के लेवल पर। पर अगर आप हम सेफ जोन की बात करें तो 220 number for a general and OBC category. अगर इससे नीचे अगर आप किसी कैटेगरी के हैं, फीमेल कैटेगरी में आते हैं, अगर आप एस सी एस टी में आते हैं, या अगर आप एक्स सर्विसमैन या पी एच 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 जो भी आपकी कैटेगरी होती है उसमें आते हैं, तो आप ये समझ लो कि आपको एटलीस्ट 180 टू 200 के बीच में आपको नंबर लाने ही होंगे। अगर आप इस इनके अलावा अगर किसी और कैटेगरी में हैं, जनरल और ओबीसी में है, तो आपको दो हंड्रेड, दो सौ बीस नंबर आपको कम से कम लाना ही पड़ेगा। इससे ज़्यादा ही लेकर आओ, इससे ज़्यादा का ही टारगेट बना के रखो तो ही आपके लिए अच्छा होगा। इसके अलावा मैंने आपको ये बता ही दिया क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। अगर हम बात करें एग्जाम सेंटर के बारे में, देखो एग्जाम सेंटर के बारे में बात करें तो आप सबको पता है भाई एग्जाम सेंटर डिपेंड करता है आपके Admit Card पर। और एग्जाम सेंटर की अगर हम बात करें तो अगर जैसे एक आइडिया देता हूँ कि अगर आपका मंडल अयोध्या मंडल है तो आपके जो नियर बाई मंडल हैं, जैसे कि आपका लखनऊ मंडल हो गया, आपके उस मंडल में जा सकता है, या और पास के जो भी नियर बाई मंडल हैं उस मंडल में आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो जा सकता है। बात करेंगे Admit Card के बारे में तो यार आप लोग क्यों परेशान हो, मैं आपको बिल्कुल एक डेफिनेट बता सकता हूँ कि जो Admit Card है वो आपका दस से लेकर के बारह तारीख के बीच में उनकी वेबसाइट पर आ जाएगा। तो उनकी वेबसाइट को लगातार चेक करते रहो, U P triple S C dot G O V dot in, दस से बारह तारीख तक, और मैक्सिमम आप पंद्रह तारीख मान सकते हो क्योंकि इससे ज़्यादा लेट नहीं करेगा। अगर आपका एग्जामिनेशन डेट आने, अगर एग्जामिनेशन डेट बाईस और तेईस दिसंबर है तो उस हिसाब से दस और बारह तारीख के बीच में आपको उनकी वेबसाइट पर कुछ ना कुछ देखने को Admit Card से रिलेटेड मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपके और भी कोई डाउट हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कमेंट करके आप हमसे शेयर कर सकते हैं, या हमको आप व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, या टेलीग्राम पर, या इंस्टा Instagram पे आप मैसेज करिए तो वहाँ पर मैं उस वहाँ पर दिक्कत नहीं होती। व्हाट्सएप पे तो मैं व्हाट्सएप ओपन नहीं करता हूँ ज़्यादा क्योंकि बहुत सारे मैसेज आते हैं, तो वहाँ पर आप टेली Instagram पर मैसेज कर सकते हो। नीचे मैंने Instagram का लिंक दे रखा है, वहाँ पर मैं सीधे आपको रिप्लाई कर दूँगा, तो Instagram पर आप जुड़ जाइए। इसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि वहाँ पर मैं आपको लगातार जो यूपी के करंट अफेयर हैं, टॉप हंड्रेड हिस्ट्री के टॉप हंड्रेड संविधान के अलग अलग मैं वीडियो प्रोवाइड करवा ही रहा हूं, और इसके अलावा रोज़ लाइव टेस्ट भी करवाता हूं आपका। तो इन सब चीज़ों से अगर आप जुड़ना चाहते हैं, जुड़े रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपके और भी कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो अभी के लिए इस वीडियो से इतना ही। अभी के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।